नमस्कार साथियों, तो कैसे हैं आप सब। भगवान धन देने से पहले देते हैं ये संदेश। शकुन शास्त्रों के अनुसार प्राय ईश्वर धन देने से पहले लोगों को देते हैं। ये सात संकेत आज के इस वीडियो में जानेंगे। मित्रों, हमारे जीवन में कुछ ऐसी घटना घटती हैं जिसे देखकर ऐसा लगता है कि इस घटना से हम पहले अवगत हो चुके हैं। वह घटना भगवान हमें स्वप्न के माध्यम से दिखाते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता। ठीक इसी प्रकार दोस्तों, धन देने से पहले कुछ ऐसे संकेतों को हमें बताते हैं, कुछ ऐसे हमारे साथ घटना होती है जिससे हमें अपार धन संपदा मिलती है, जिसके बारे में हमें पता भी नहीं होता। तो यह मैं आप लोगों को बताऊंगा। इससे पहले अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल में इस प्रकार के हेल्पफुल वीडियो आप सभी मित्रों को बताए जाते हैं। हमारे चैनल का मकसद है प्राचीन ज्ञान हर तरफ हर किसी को पता हो, हर किसी तक पहुंचे, ताकि वो भी दोस्तों इसका प्रयोग करके अपने जीवन को सुखी और संपन्न बना सके। तो शकुन शास्त्रों के अनुसार ये बताया जाता है, ये सात संदेश भगवान हर किसी प्राय मनुष्य को देते हैं धन प्राप्त करने से पहले या धन मिलने से पहले। तो पहला है दाएं हाथ में खुजली होना। अधिकतर अगर आपके दाएं हाथ में खुजली हो रहे हैं तो इससे धन प्राप्ति होता है। दूसरा, काम पर जाते समय पीले वस्त्र में अगर कोई स्त्री दिख जाए या कुंवारी कन्या दिख जाए तो परमात्मा के द्वारा ये भी धन मिलने का सबसे बड़ा शुभ संकेत होता है। तीसरा, कहा जाता है कहीं पर जाते समय अगर दुर्भाग्यवश या सौभाग्यवश कह लें नेवला दिख जाए या रास्ते काटते हुए दिख जाए या आपको नेवला दिख जाए किसी कार्य को करने के लिए जा रहे शुभ कार्य को, तो इससे भी धन प्राप्ति होता है। और ये भी बताया जाता है शकुन शास्त्रों के अनुसार स्वप्न में नेवला के दिखने से भी अचानक धन प्राप्ति होता है, इसमें किसी भी प्रकार का संदेह नहीं है। चौथा, स्वप्न में अगर कमल के फूल आपको दिखाई देने लगे या कभी-कभी स्वप्न में आपको कमल के फूल दिखाई देते हैं तो इससे भी आकस्मिक धन की प्राप्ति होता है। पांचवा, स्वप्न में सफेद कलर की सांप देखने पर ही पर भी अचानक से धन की प्राप्ति पितरों के द्वारा होता है, क्योंकि दोस्तों पितरों को ग्रंथों में गड़ा धन का स्वामी बताया है और यह हमेशा धन की रक्षा के लिए सफेद नागों के रूप में रहता है। अतः स्वप्न में सफेद कलर की सांप देखना या जागृत अवस्था में अगर आपको सौभाग्यवश सफेद कलर की सांप दिख जाए तो इससे भी अचानक धन की प्राप्ति होता है। छठवां, सपने में अगर भगवान के द्वारा आपको मंदिर दिखाया जा रहा है, तालाब दिखाया जा रहा है, गुलाब के फूल दिखाया जा रहा है या शिवलिंग दिखाया जा रहा है तो इससे भी अचानक धन की प्राप्ति होती है, इसमें किसी भी प्रकार का संदेह नहीं है। सातवां और अंतिम, अगर स्वप्न में या जागृत अवस्था में आपके माथे पर छिपकली गिर जाए तो इससे भी अपार धन संपदा मिलते हैं। तो ये थे सात संकेत जिसे भगवान प्राय हर मनुष्य को धन संपदा देने से पहले ये सात संकेत देते हैं। आशा करता हूँ मेरे वीडियो में बताया गया जानकारी आप सभी दर्शकों को जरूर पसंद आया होगा। दोस्तों नमस्कार।